जय श्री राम, सबको प्रणाम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं पोषण के बारे में कि पोषण क्या होता है, यह कितने प्रकार के होते हैं। आप लोग के सबसे पहले हम एक बात बता दें कि अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक के देख लीजिएगा तो पोषण और पोषण के प्रकार कम से कम एकदम नहीं भुलाइएगा, एकदम हंड्रेड परसेंट गारंटी है। लेकिन कब? जब इस वीडियो को लास्ट तक के देखिएगा तब। समझ गए? समझ रहे हैं ना? हाँ, चलिए तो समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं पोषण को कि पोषण क्या वाला चीज है, है ना। पोषण आखिर है क्या? तो देखो बाबू, हम लोग अपना जीवन में भोजन करते हैं, नहीं करते हैं? बिना भोजन किए तुम पढ़ सकते हो? अरे एक दिन दो दिन के बात नहीं बोल रहे, जिंदगी भर पढ़ सकते हो? नहीं पढ़ सकते हो। तब भोजन हम लोग करते हैं तो उसका उपयोग कुछ होता है कि ना? जैसे हम भोजन खाएं तब भोजनवा खाली हम खाएंगे कि उससे कुछ लाभ लेंगे तब ना जी। तब भोजन हम लोग खाते हैं तो उससे ऊर्जा मिलता है कि ना? ऊर्जा मिलता है, शक्ति मिलता है, बल मिलता है, ताकत मिलता है ना जी। कैसे बोलते हैं कि सुबह से ना खाए हैं जो लगता है कि चक्कर तल लग, लग रहा है, कारण कुछ ही है। कारण यही है बाबू कि भोजन हम लोग नहीं किए हैं और हमको ऊर्जा की कमी हो गई है, इसी कारण चक्कर तरह लगता है। इसी को तो बोलते हैं पोषण। मतलब कि वह प्रक्रिया जिसमें हम लोग पोषक तत्वों को, पोषक तत्व कुछ हुआ जैसे भात अनाज ये सब जो भी खाते हैं वो पोषक तत्व हुआ, उसको हम लोग ग्रहण करके उसका उपयोग जो करते हैं यही पोषण कहलाता है। समझ गए बात को? समझ गए? समझ रहे हैं ना? हाँ। तब पोषण किसको कहते हैं? तो किसी चीज को, किसी चीज को मतलब मिट्टी के बात नहीं बोल रहे हैं, मतलब किसी पोषक तत्व को हम लोग खा करके उसका उपयोग करते हैं, इसी को पोषण बोलते हैं। पोषण कितने प्रकार के होते हैं? तब पोषण दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन बाबू? तो एक होता है स्वपोषण और एक होता है परपोषण। दम समझ में आवेगा जी, दम समझ में आवेगा, ठीक है। चलिए, तो स्वपोषण किसको बोलते हैं? देखिए हम इसको तोड़ करके बताते हैं। स्वपोषण, पोषण, ध्यान दीजिएगा, समझ में आवेगा। स्व जोड़ पोषण, हम तोड़ के बता रहे हैं आप लोग के याद कराने के लिए। स्व के मतलब अपने, अपने, अब पोषण के मतलब समझबे करते हैं, मतलब कि जो जीव अपने से, पहले ध्यान दीजिएगा, जो जीव अपने से भोजन बनाता है। अब देखो हम लोग पोषण करते हैं मतलब खाते हैं ना जी, और उसका उपयोग करते हैं ना, तो किसका किसका उपयोग करते हैं? तो भोजन का। तो जो जीव, यानी कि जो जीव, ध्यान दीजिएगा, जो जीव अपना भोजन खुद बनावे, किसी दूसरे पर निर्भर ना रहे, उसी को बोलते हैं स्वपोषण। उसी को बोलते हैं स्वपोषण। मतलब कि बाबू जो अपने से भोजन बनावे ना, दूसरा पर निर्भर ना रहे। जैसे ना बोलते हैं कि हमरा तोरा से का मतलब है, हम तुम पर थोड़ी ना निर्भर हैं, का तू हमरा खाए ला दे रहा है, हम या तोरा खाए ला दे रही है, हरे राम जी अपन ढारा अपन पिया, बोलते हैं ना। वही जो स्वपोषण होता है वो किसी दूसरे पर निर्भर नहीं रहता है, उसी को बोलते हैं स्वपोषण। अपना भोजन। अब बताओ इसमें अपना भोजन कौन बनाता है? तब पेड़ पौधा। कौन बनाता है बाबू? तब पेड़ पौधा। अब पेड़ पौधा लिखा है, पौधा मत समझ जाना, ठीक ना। हाँ, तब पेड़ पौधा, तब पेड़ पौधा स्वपोषण है कि ना? है, क्योंकि वो अपना भोजन खुद बनाता है, दूसरा पर निर्भर नहीं रहता है। समझ गए? तो जो अपना भोजन खुद बना करके खुद खाए उसी को बोलते हैं स्वपोषण। कोई दिक्कत है? नहीं। अब भोजन बनावे का मतलब ही नहीं हुआ कि हम भी तो अपने से खाना बनाते हैं। तालुआ कहाँ से लाता है जी, चावलवा कहाँ से लाता है? अपना है, वो दूसरा जीव पर न निर्भर रहा बाबू। अरे गेहूं भी है तो वे भी एक जीव है कि ना? अरे छोटे जीव है, वो बढ़ता है कि ना? जिसमें गति होता है वो जीव होता है, ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं हुआ कि मतलब कोई बैक्टीरिया वगैरह, बैक्टीरिया भी जीव है, ऐसा बात नहीं है, लेकिन कब? जब वो जीवित प्राणी में प्रवेश करेगा तब, जब उसमें गति होगा तब वो जीव है। समझ गए बात को? हाँ, चलिए। तो स्वपोषण किसको बोलते हैं? तो वैसा जीव जो अपना भोजन खुद बनाता है और खुद खाता है, दूसरा को नहीं पूछता है, उसे स्वपोषण कहते हैं। कोई दिक्कत है? नहीं। अब देखिए परपोषण किसको बोलते हैं? परपोषण, ध्यान दीजिएगा, परपोषण, पार मतलब दूसरा, दूसरा, पोषण मतलब जानवे करते हैं। तो जो दूसरा जीव पर निर्भर रहता है, जैसे कि हम लोग एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं, उसी को तो बोलते हैं परपोषण। परपोषण किसको बोलते हैं? वैसा जीव जो दूसरे जीव पर, जीव जीव पर निर्भर रहता है, उसी को बोलते हैं परपोषण। समझ गए बात को? वैसा जीव जो अपना भोजन के लिए टुकुर मुकुर दूसरे को देखते रहता है और उस पर निर्भर रहता है, उसी को बोलते हैं परपोषण। समझ गए बात को? हाँ, तो परपोषण किसको बोलते हैं? वैसा जीव जो अपना भोजन के लिए दूसरे जीव पर निर्भर रहता है कि कखनी वो बनावे कि उसमें से हम खाएं, उसी को बोलते हैं परपोषण। अब देखो जो स्वपोषण होता है बाबू, ध्यान देना, स्वपोषण, स्वपोषण और परपोषण, पर पोषण ध्यान दीजिएगा, स्वपोषण और परपोषण में थोड़ा सा अंतर है। कौची अंतर है कि जो स्वपोषण होता है वो सरल भोजन, सरल समझते हैं मतलब कि एक तरह से, हाँ सरल बोलो ना, सरल भोजन। अब सरल नहीं बात बोल रहे, सरल के बात नहीं बोल रहे, सरल, सरल भोजन, भोजन को जो देखो पहले समझो, स्वपोषण जो होता है ना वो सरल भोजन को हार्ड में कन्वर्ट करता है, ठीक है। लेकिन जो पार पोषण जो होता है वो हार्ड भोजन को सरल भोजन में कन्वर्ट करता है। मतलब नहीं समझ रहे हैं? जैसे कि बाबू हम रोटी खाएं, ठीक है, हम खाएं, तुम भी खा लो, मन है तो खा लो, नहीं मन है तो मत खाओ, ठीक ना। हम रोटी खाएं, ठीक है, तो रोटी जो है वो एक तरह से हार्ड भोजन है कि ना। अब इसको हम लोग दांत से तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के इसको पूरा चिबाते हैं, तो सरल भोजन में बदला कि ना, उस सरल भोजन में बदला कि ना, बदल गया। तो उसी को हम लोग फिर ग्रहण करते हैं, खाते हैं कि ना, तो हम लोग हार्ड भोजन से सरल भोजन में कन्वर्ट करते हैं। लेकिन जो स्वपोषण होता है उस सरल भोजन से हार्ड भोजन में ग्रहण करता है, मतलब दूसरे को देता है। समझ रहे बात को? जैसे कि बाबू देखो पहले समझो, जैसे कि एगो हम बीज लिए, समझिए एक हम बीज लिए आलू का, आलू का बीज लिए, वो अपना भोजन बनाया, वो आलू का बीज पानी को, तब पानी जो है सरल टाइप के है कि ना, अरे सरले ना है, उसमें को चिबा पनिया चिबा के पी सकता है जी, नहीं पी सकता है, तो सरल है। फिर आलूआ से बड़का गो हो गया आलूआ, बलू बड़का गो हो गया। अब बड़का गो आलूआ हो गया, उसको हम लोग खावेंगे, क्यों नहीं खावेंगे, हम उगावेंगे तो कौन खावेगा, है ना। चलिए उसको हम लोग खावेंगे तो खाएं जो आलू बाबू वो हार्ड लगा कि ना, तभी तो हम चिबाएं। पनिया को हम लोग काहे ग्रहण कर लेते हैं एकदम तुरंत से, पनिया को काहे नहीं चिबा के पीते हैं, यही कारण है बाबू। तो जो चीज हार्ड भोजन होता है, हम लोग अधिकतर हार्ड भोजन को सरल भोजन में बदलते हैं, लेकिन जो स्वपोषण होता है वो हार्ड भोजन, सरल भोजन को हार्ड भोजन में कन्वर्ट करता है। समझ में आया? आ गया ना? हाँ, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। इसी तरह आप लोग मेरा वीडियो को देखते रहिए और लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।